सो हेलो फ्रेंड्स मैं त्रिशा सक्सेना आपका easylearning चैनल में स्वागत करती हूँ। और चूँकि हमारा पहले टॉपिक्स चल रहा था chordates के subphylums के बारे में, तो हेमी कॉर्डेट हमने पूरा किया था, तो अब है हमारा यूरोकॉर्डेट जो सेकंड subphylum है chordates का, और इन्हें ट्यूनिकेटा भी कहा जाता है। और आप जो देख रहे हैं ये इसका एग्जाम्पल है sea squirt. ठीक है, इनको tunicates या sea squirts भी कहा जाता है। sea squirts का मतलब है कि ये समुद्र में, ज़्यादातर समुद्र में पाए जाते हैं, मैरीन एनिमल्स हैं। और स्क्वर्ट का मतलब होता है ये कुछ धार जैसा, पानी की धार जैसा बाहर रिलीज़ करते हैं, अंदर एक साइफन की तरह, जैसे हम होली पे पिचकारी चलाते हैं ना, ऐसे इस टाइप से इनके अंदर भी, अ, वाटर का मूवमेंट इस तरीके से होता है कि बाहर जब हम देखते हैं तो पानी अंदर जाता हुआ और बाहर एकदम प्रेशर से निकलता हुआ नज़र आता है। तो वो पानी अंदर जाकर क्या करता है और बाहर कैसे आता है, क्या उसके कॉम्पोजिशन में चेंजेस होते हैं, ये सब हम देखते हैं। तो, अ, ये जो है आपका sea squirt आपको नज़र आ रहा होगा, और इस इन ये यूजुअली सॉलिटरी भी होते हैं, यानी कि अकेले एक इंडिविजुअल भी आपको मिलेगा, और ये कॉलोनियल भी होते हैं, यानी कि ये कॉलोनीज़ में भी प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ कि आप देखिए इसको, ये sea squirt जो है वो कॉलोनियल दिख रहा है, ट्रांसपेरेंट है। आपको कैसा लग रहा है जैसे बहुत सारी बॉटल्स रखी हुई हैं, अंदर से हॉलो है, ऐसा ही दिखता है। ठीक है, तो बेसिकली, अ, ये माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स कहलाते हैं, मतलब ये इतने छोटे होते हैं या बारीक होते हैं, अ, अ, कि इनको कभी-कभी माइक्रोस्कोप से देखना पड़ता है। ठीक है, और इनको tunicates क्यों कहा जाता है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है। थोड़ा बैकग्राउंड में शोर है तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। तो, अ, टेस्ट और ट्यूनिक, ट्यूनिक क्या होती है, जो जिसे हम कवर करते हैं, है ना। ट्यूनिक हम जैसे स्कूल में भी लड़कियां ट्यूनिक पहनती हैं, that covers your body is called tunic. तो इसको tunicates इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें ट्यूनिक प्रेजेंट होती है या टेस्ट प्रेजेंट होती है, यानी एक आउटर कवरिंग प्रेजेंट होती है जो बनी होती है सेल्यूलोज से। ठीक है, और इनके बॉडी में नोटोकॉर्ड जो है वो इनके लार्वा फॉर्म में प्रेजेंट होता है और एडल्ट्स में एब्सेंट होता है। ठीक है, इनमें क्या होता है, नोटोकॉर्ड लार्वा की स्टेज तक रहता है, लेकिन इनके एडल्ट्स में एब्सेंट होता है। अब आते हैं हम कि इनके एडल्ट्स जो होते हैं वो अनसेगमेंटेड होते हैं। आपको जो ये स्ट्रक्चर दिख रहा है sea squirt का, आप देखेंगे इसमें कोई भी तरह के सेगमेंट्स प्रेजेंट नहीं हैं। ठीक है, और ये कैसा है, बैग लाइक स्ट्रक्चर है और एसिमेट्रिकल है। बैग लाइक स्ट्रक्चर आपको थैले जैसा दिख रहा होगा और एसिमेट्रिकल है, इसकी कोई सिमेट्री नहीं है। ठीक है, उसके बाद आते हैं तो जो इसके एडल्ट्स होते हैं अनसेगमेंटेड होते हैं, पेयर्ड अपेंडेजेस प्रेजेंट होती हैं। इनके जो अपेंडेजेस हैं इन ये पेयर फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं और इनके अपेंडेजेस में आप इनके पैर और हाथों पे मत जाइएगा, जो भी इनको फूड ग्रास्प करने में यूज़ होता है वही इनके अपेंडेजेस कहलाते हैं। टेल एब्सेंट होती है, टेल नहीं दिख रही है इसमें अपन को। सीलोम एब्सेंट होता है, यानी कि ट्रू सीलोम इसमें एब्सेंट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं an atrial cavity opens to outside. ये जो बाहर की तरफ खुला हुआ दिख रहा है ये इसकी एट्रियल कैविटी कहलाती है, एक्टोडर्मल होती है, ठीक है, बाहर की तरफ खुलती है और जिस पॉइंट से ये खुलती है वो एट्रियल एपर्चर कहलाता है और अंदर जो उसकी कैविटी होती है वो एट्रियल कैविटी कहलाती है। और ऐसा ही इसमें एक ब्रैंकियल कैविटी भी होती है, यानी कि दो कैविटीज़ इसमें प्रेजेंट होती हैं। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये आपको जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, है ना, जहाँ से आपका पानी बाहर निकलता है दैट इज़ एट्रियल कैविटी, और जहाँ से एंटर होता है ऊपर की तरफ से वो ब्रैंकियल कैविटी कहलाती है। इनका जो एलिमेंट्री कैनाल होता है, आप नीचे की तरफ देखिए राइट हैंड साइड वाले डायग्राम में आपको नीचे एनस, इंटेस्टाइन, ईसोफेगस, स्टमक सब दिख रहा है। तो इनका जो एलिमेंट्री कैनाल होता है वो यू शेप्ड का होता है। सर्कुलेटरी सिस्टम जो है इसमें वो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब होता है कि इसमें ब्लड जो है ब्लड वेसल में दोनों तरफ फ्लो करता है, दोनों साइड में फ्लो करता है, ठीक है। और इसमें कोई ऐसा नहीं है जैसे कि ह्यूमन बींग्स में हार्ट से बाहर निकलता है फिर दूसरे ब्लड वेसल से हार्ट में आता है, तो अपना क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है। इनमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। एक्सक्रीशन के लिए इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, इनमें न्यूरल ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं और पायलोरिक ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, नेफ्रोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं जो इनके एक्सक्रीशन के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं रिप्रोडक्शन इनका कैसा होता है। इनका जो रिप्रोडक्शन होता है वो सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों तरीके से होता है। सेक्सुअल में मेल और फीमेल गैमीट्स बनते हैं, उनका फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, और एसेक्सुअल तरीके से यानी बाय बडिंग के थ्रू भी इनका रिप्रोडक्शन होता है। और ये हर्माफ्रोडाइट्स होते हैं। हर्माफ्रोडाइट्स का मतलब क्या होता है, मेल और फीमेल दोनों ही गैमीट्स एक सिंगल इंडिविजुअल बॉडी में ही बनते हैं। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है कि इनमें क्या होता है, लार्वल स्टेजेस आती हैं और उसके बाद एडल्ट बनता है। तो जहाँ पर भी लार्वल स्टेजेस आती हैं उनको इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कहा जाता है। ब्लड सर्कुलेशन जो है वो अपना डायरेक्शन बदलता रहता है हर थोड़े सेकंड्स के बाद। After every few seconds they change the direction of the blood circulation. इसलिए तो ओपन शेप, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है ये, ठीक है। और इनका जो ब्लड होता है उसमें स्पेशल सेल्स होते हैं जिन्हें वेनेडोसाइट्स कहा जाता है। वेनेडोसाइट्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें एक एलिमेंट वेनेडियम सिक्रीट होता है। तो ये समुद्र के पानी में वेनेडियम का बहुत बड़ा सोर्स होते हैं, ठीक है। तो ये है आपका tunicates. ये आप जो एग्जाम्पल देख रहे हैं ये सिसाइल sea squirt है, ठीक है। ग्रेट बैरियर रीफ में प्रेजेंट होता है। आपको इसमें जो चैनल्स दिख रहे होंगे, है ना, बहुत सारे, तो ये कॉलोनियल फॉर्म में है, ठीक है। और ये भी देखिए स्टॉक्ड कॉलोनियल tunicates हैं। स्टॉक्ड का मतलब होता है कि नीचे इनमें स्टेम प्रेजेंट होती है और ये फिक्स्ड पोजीशन में होते हैं। तो ये स्टॉक्ड कॉलोनियल, कॉलोनियल क्यों है? क्योंकि कॉलोनी में बहुत सारे प्रेजेंट हैं। ऑक्सीकोरिनिया फैसिक्यूलरिस इसका नाम है, ठीक है। और ये है इसके पूरे डायग्रा नोट्स हैं जो मैंने आपको पूरा समझाया है। रिटर्न फॉर्म में आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। और थैंक यू सो मच. आपको अगर मेरा पसंद आता है, ये देखिए डायग्राम आपको अगर दिख रहा है यहाँ पे, है ना, तो ऊपर की तरफ आप देखो तो बकल साइफन या ओरल साइफन दिख रहा है। और ये जो आपका फिरोज़ी कलर का ये बड़ा सा जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये पूरा दिख रहा है, तो ये जो स्ट्रक्चर है यही इसमें पूरा अंदर इनका फिल्ट्रेशन होता है। फिल्टरेशन का मतलब समझते हैं कि जो पानी अंदर आया उसमें जो भी खाना होगा वो अंदर ही फ़िल्टर होके इनके स्टमक में जाएगा, इंटेस्टाइन में जाएगा। और नीचे की तरफ आप देखोगे तो साइड में आप देखो राइट हैंड साइड में एनस दिख रहा है येलो कलर की ट्यूब, उसके बगल में एक ऑरेंज कलर की ट्यूब दिख रही है। ये यहाँ से लेकर नीचे तक है ना, ये पूरी जो है इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। ओवरी, टेस्टिस पूरा एक ही बॉडी में बनता है। नीचे की तरफ आएंगे तो रेड कलर में जो स्ट्रक्चर दिख रहा है वो इसका हार्ट है, यानी हार्ट जो है वो नीचे होता है इनका, ठीक है। और आपको यदि टेंटिकल्स दिख रहे होंगे, जो ये फिरोज़ी कलर का ये पूरा स्ट्रक्चर दिख रहा है उसके ऊपर छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स हैं जो टेंटिकल्स कहलाते हैं, ये इनका फिल्ट्रेशन सिस्टम है, ठीक है। और एट्रियल साइफन आपको दिख रहा होगा राइट हैंड साइड की लेबलिंग में, देखिए एट्रियल साइफन, पानी यहाँ से अंदर आता है, फिल्टर होकर ये पूरा होकर फिर बाहर निकलता है आपके किससे, ब्रैंकियल कैविटी से, ब्रैंकियल अपर्चर से बाहर। तो ये जो है आपकी sea squirt थी और इसका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। और ये था पूरा यूरोकॉर्डेट्स। और प्लीज़ मैं फिर से कहूँगी मेरा चैनल लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, जो भी कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, नेट की तैयारी कर रहे हैं, उनके साथ सी टी ई टी की तैयारी कर रहे हैं, बी एस सी, इन सब के लिए प्लीज़ शेयर कीजिएगा। Thank you so much.